सख्ती थोड़ी लाजिम है पर पत्थर होना ठीक नहीं, हिंदू मुस्लिम ठीक है साहब पर कट्टर होना ठीक नहीं। 132 करोड़ भारतीय हो चुके हैं हम पूरी सफल मेहनत के साथ। नमस्ते भारत, आज हम जानेंगे पुलिस control Room के बारे में और ई challan की पूरी प्रक्रिया के बारे में कि ये कटकर घर तक कैसे आ जाता है। आज 25 दिसंबर यानी कि क्रिसमस डे है, तो कुछ महत्वपूर्ण बातें जो जनहित में जरूरी समझता हूं वो बातें भी करूंगा मैं। <laughs> और बहुत बहुत धन्यवाद यार, आप लोगों ने मेरे fun in pathshala experimental channel पे 8 लाख सब्सक्राइबर करवा दिए, 8 लाख। इसी खुशी में मैंने fun in pathshala Hindi medium, Hindi medium class 9th से लेकर 12th तक के छात्रों के लिए ओपन कर दिया है। बहुत अच्छा कंटेंट देंगे experiment के साथ, और इंग्लिश मीडियम वाले छात्रों के लिए भी ओपन कर दिया है। तो वो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखे होंगे, जैसे तुम लोगों ने fun in pathshala को प्यार दिया वैसे ही सभी चैनल्स को प्यार दो। और ये है sunny bhaiya, sunny bhaiya का वो channel जिसपे हम बात करते हैं ज्ञान की, जो कि सभी लोगों के लिए महत्वपूर्ण होती है। तो बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं control Room के बारे में। अच्छा एक बात बताऊं, जब भी कोई समस्या हो जाती है कहीं तो क्या करते हो आप लोग? पुलिस पे ही फोन करोगे, और पुलिस का जो फोन लगता है 112 नंबर पे कॉल किया जैसे कि आपने, तो वो कॉल कहां लगेगा? control Room में। और उस control Room में जब वो कॉल लग जाएगा, यानी कि इधर लग जाएगा, तो वहां पे आपकी समस्याओं को नोट कर लिया जाएगा कि किसी का कत्ल हो गया है, या फिर कहीं चोरी हो गई है, या फिर किसी का कुछ भी हो गया है, या कोई भाग गया है मान लो, तो यहाँ पे वो समस्या दर्ज हो गई। और समस्या दर्ज होने के बाद आपकी लोकेशन पूछ ली जाती है और उस लोकेशन के आसपास जो थाना या चौकी होता है वहां से पुलिस भेज दी जाती है। ठीक है, ये एक सिस्टम था। लेकिन क्राइम बढ़ता जा रहा है और लोग भी बढ़ते जा रहे हैं, तो उन्होंने क्या किया, सरकारों ने क्या किया कि पीसीआर वैन की सुविधा ला दी। पीसीआर वैन यानी कि पुलिस control Room वैन। तो अब सारा का सारा बर्डन या पुलिस control Room में ना होके इन वैन में भी होता है। ये वैन्स है ना, यहाँ पे भी समस्याएं सुलझाई जाती हैं, जो पास में होता है वो आपके करीब पहुंच जाता है, आपकी समस्याओं का निवारण करता है। तो इस पुलिस control Room की स्थापना कैसे हुई? क्रिमिनल प्रोसीजर कोड सेक्शन 41 के तहत सभी राज्य सरकारें हर डिस्ट्रिक्ट में control Room बनाएंगी, जिससे लोगों की समस्याओं को सुनकर उनका निवारण किया जा सके, या पूरी डिस्ट्रिक्ट की जो, जो भी प्रॉब्लम है उसको सुनने के बाद, आइडेंटिफाई करने के बाद, पूरी डिस्ट्रिक्ट को जो है शांतिपूर्ण रखा जा सके। इसीलिए control Room बनाया गया है कि इसे कंट्रोल कर लिया जाए आसान, आसानी से, जो भी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, है ना, डिस्ट्रिक्ट में। अब डिस्ट्रिक्ट में सब में हो जाएगा तो फिर राज्य भी खुशहाल रहेगा, है ना। तो राज्य सरकारें इसीलिए इस पुलिस control Room को मेंटेन करके चलती हैं। और सेम ऐसे ही जब आप challan के नियम तोड़ते हो तो ट्रैफिक control Room होता है उसके लिए। challan के जब नियम तोड़ोगे आप तो आपको कंट्रोल किया जाएगा, क्योंकि भाई एक्सीडेंट की चांसेस जो है बढ़ जाते हैं एक्सीडेंट के यहाँ से। तो अब होता क्या है, देखो पहले कैसे challan होते थे, <laughs> देख रहे हो ना, इस विनोद को देखो, एक्चुअल में मुझे नहीं पता भाई इनका नाम क्या है, ठीक है। ये जो विनोद है, <laughs> मैं विनोद क्यों कह रहा हूँ, ठीक है, हाँ। तो पहले क्या होता था, आज से कई साल पहले चालान मैनुअली होते थे, यानी कि एक फॉर्म जनरेट होता था, वहां पे ट्रैफिक पुलिस वाले क्या करते थे, उसमें आपकी समस्याओं को मेंटेन कर देते थे कि भाई साहब इसने हेलमेट नहीं लगाया, या ये जेब्रा क्रॉसिंग क्रॉस कर चुका है, ठीक है, ट्रिपलिंग की हुई है, सीट बेल्ट नहीं लगाई है ना, और गाड़ी का नंबर लिख देते थे, चालान फिर आपको भरना पड़ता था वहीं। लेकिन इस काम में होता था बहुत सारा झोल, क्योंकि हम भी मक्कार और पुलिस वाले भी मक्कार। झोल कैसे हो जाता था, आप सौ का नोट पकड़ा देते थे पाँच सौ के चालान की जगह, पुलिस वाला भी खुश और हम भी खुश, ठीक है, वहां से छोड़ छूट आते थे। और इसी समस्या का निवारण करने के लिए फिर आया भाई साहब ई चालान। मार्केट में ई चालान आया। ई चालान क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक चालान, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक चालान के आने से क्या हुआ भाई, चालान कटने की सम, जो संख्या थी वो भी बढ़ गई, क्योंकि भाई गाड़ियों की भी संख्या बढ़ रही है तो जल्दी जल्दी भी चालान होने लग गए, तो लोग क्या करेंगे, जल्दी जल्दी सुधरेंगे, इसीलिए ई चालान लेके आए। ई चालान भी दो तरीके से होते हैं। एक तो देखा होगा शहर में छोटे चौराहों पर ट्रैफिक पुलिस वाले खड़े रहते हैं, उनके हाथ में कैमरा होता है, ठीक है, और एक मशीन होती है जिसमें वो गाड़ी का नंबर वगैरह टाइप कर सकते हैं, है ना, और टाइप करने के बाद जो भी प्रॉब्लम है आपका फोटो वोटो खींच के वो चालान भेज देंगे आपके घर पे, ठीक है। तो एक तो पुलिस वाले स्वयं उस चालान को काट कर, ठीक है, फोटो वोटो खींच के उस नंबर को मेंटेन करके जो भी समस्या की है आपने, हेलमेट नहीं लगाया, जो भी है वो करके भेज दिया। दूसरा तरीका है ये कैमरा, ये सबसे बड़ी जड़ है चालान की। मेट्रोपॉलिटन सिटी आगरा, दिल्ली जैसे शहरों में हर चौराहे पर कैमरे लगे हुए रहते हैं। अगर आप रेड लाइट क्रॉस करके जाओगे, ठीक है, अगर आप हेलमेट नहीं लगाओगे, सीट बेल्ट नहीं लगाओगे, कोई भी ट्रैफिक नियम का पालन नहीं करोगे तो आपका चालान खट से काट दिया जाएगा। क्योंकि ये जो कैमरे होते हैं, ये जो कैमरे होते हैं वो हाई रिजोल्यूशन के कैमरे होते हैं। आपकी गाड़ी 80 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से चल रही हो, चाहे कितनी भी तेज चल रही हो, ये कैमरा ना आपकी नंबर प्लेट का फोटो खींच के तुरंत दे देगा। ध्यान दो, ये सबसे बड़ी जो दोषी है ना यहाँ पे चालान कटवाने के लिए, वो ये प्लेट है। तो ये प्लेट के बारे में समझो, जो नंबर प्लेट आ रही है ना आजकल गाड़ियों में, वो अलग आ रही है। देखो आप सबको पता है ये हरियाणा का है स्टेट है, और ये जो कोड है ये उस स्टेट की डिस्ट्रिक्ट के बारे में बताता है कि भैया जिला कौन सा है, उस राज्य का जिला कौन सा है। और ये जो नंबर होता है, ये जो नंबर होता है वो यूनिक नंबर होता है, हर गाड़ी का अलग अलग होता है। इस नंबर का नाम होता है unique alpha numeric combination code, ठीक है, हर गाड़ी का अलग अलग कोड होता है। और दूसरी बात, यहां पे लगा दिया जाता है भाई क्रोमियम से बना हुआ अशोक चक्र, ठीक है, हॉट स्टैम्प्ड होता है ये। और ये होता है इंटरनेशनल रजिस्ट्रेशन कोड होता है यहाँ पे, इंटरनेशनल रजिस्ट्रेशन कोड आईएनडी लिखा है ना, अब उसके ऊपर। और यहाँ पे होता है भाई साहब unique laser etched serial number. तो गाड़ी की नंबर प्लेट से आपकी गाड़ी की जो भी इंफॉर्मेशन है सब निकाल के रखी जा सकती है। यानी कि सिर्फ आपकी गाड़ी का नंबर पता हो या स्कैन कर लिया जाए यहाँ से, ठीक है, क्यूआर कोड इसका, तो वहाँ से आपकी गाड़ी का चेसिस नंबर, ठीक है, आरसी और भी काफ़ी चीज़ें, इंजन नंबर, वो सब कुछ पता चल जाता है। तो होता क्या है, अब देखो मान लो आपने है ना कोई भी ट्रैफिक नियम तोड़ा, तो ट्रैफिक control Room होता है, ट्रैफिक control Room होता है, गाड़ियां जाती हुई दिखती हैं। लोग यहाँ पे ऐसा नहीं है कि कैमरे से फोटो खींचा डायरेक्ट चला गया, ठीक है, यहाँ पे मैनुअली ऑब्जर्व किया जाता है ट्रैफिक पुलिस वालों के द्वारा कि भैया आप चालान में कहाँ का कहाँ कहाँ गलती कर रहे हो कि चालान काटना चाहिए कि नहीं। जैसे कि ये अंकल देख रहे हैं ना कैमरे में, कौन हेलमेट नहीं पहना है, कौन लाइट को क्रॉस करके चला जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ से ये जितने भी लोगों को देखेंगे तो पहले तो उसकी प्लेट का फोटो खींचेंगे, नंबर प्लेट का, उसके बाद ये देखेंगे कि भैया जो नंबर प्लेट लगी है वो इसी गाड़ी की है कि नहीं, क्योंकि उस नंबर प्लेट पे गाड़ी का नाम वगैरह लिखा रहेगा, है ना, और फोटो में वो गाड़ी भी दिख रही होगी। तो अगर गाड़ी सही है तो फिर क्या करेंगे, उस व्यक्ति का फोटो उन्होंने खींच लिया है, हेलमेट नहीं लगाया तो उसने मान लो, है ना, तो हेलमेट नहीं लगाया, वो फोटो खींच लिया, उसका कितना चालान होना चाहिए, 500 होना चाहिए, 1000 होना चाहिए, उसका बिल बना के भेज दिया। आरसी पर जो नंबर दे रखा है उस नंबर पे चला जाएगा वो चालान, ठीक है। और वो चालान फिर सही टाइम में भरना भी होता है <laughs> ठीक है, पता चला भर ही नहीं रहे हो, है ना। तो ध्यान दो। उसके बाद क्या होता है, चालान का ये पूरा प्रोसीजर होता है। अब चालान आपके घर तक पहुंच गया, यहां से आपका काम चालू चालान भरने का। चलो ऐसे करके ना ये लोग बहुत सारे चालान काट सकते हैं, मैनुअली काटते हैं सारे चालान। अब देखो बात चालान की हो गई खत्म। एक समस्या मैं बहुत बड़ी ऑब्जर्व कर रहा हूं, बता दूं, सभी लोग मेरा साथ देना। देखो इस देश का ना नुकसान करने के लिए, इस देश का अगर पतन होगा तो तीन चार लोगों की वजह से होगा। अगर ये देश आगे बढ़ेगा तो वो कुछ महत्वपूर्ण लोगों की वजह से ही बढ़ता है। जैसे उसकी श्रेणी में अध्यापक आ जाते हैं, ये तो खैर लास्ट में ही रखूंगा मैंने, बाबा, संत लोग, है ना, ये लोग भी भाई देश की उन्नति के लिए बहुत अच्छा काम करेंगे, तभी देश उन्नति की ओर जाएगा। क्योंकि ये लोग क्या करते हैं, माइंड रीडिंग करते हैं लोगों की, लोगों को समझाते हैं, उनको साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट देते हैं। और नेता लोग <laughs> इनके हाथ में तो पूरी राज्य की व्यवस्था होती है, अगर नेता ही मक्कार निकल गया तो देश तो बर्बाद होना तय है, है ना। तो आजकल क्या हो रहा है भारत में, मैं देख रहा हूँ भाई साहब, नए नए लोग, नए नए बाबा, राजनेता भी ऐसे ही हो चुके हैं कुछ, ठीक है, जनता का पैसा हड़प लिया, खा लिया। सेम ऐसे ही बाबाओं की भी अलग अलग वैरायटी आ रही है, लोगों को गुमराह कर रहे हैं, है ना। सनातन धर्म के बारे में बोल के लोगों की एकदम मेंटेलिटी को चेंज कर देते हैं। पढ़े लिखे लोग बाबाओं के पैरों में गिर रहे हैं कि बाबा मेरा भविष्य बताओ, बाबा मेरा भविष्य बताओ, जादूगर बाबा, ऐसे पता नहीं क्या क्या चल रहा है यार। देखो चलो ये सारी चीज़ें अपनी जगह बढ़िया होंगी। मैं भी प्योर हिंदू हूँ, भगवान की पूजा करता हूँ। मेरी माँ बोल देती है कि सनी जाओ सूर्य पर जल चढ़ा के आओ, तो मैं जल भी चढ़ा के आता हूँ, है ना, और मेरी पूरी श्रद्धा है। लेकिन एक दिक्कत बहुत बड़ी है, आजकल जो लोग हैं वो साइकोलॉजिकल प्रेशर की वजह से या बोल लो मेंटल प्रेशर की वजह से, ठीक है, टेंशन या तनाव की वजह से बाबाओं के चक्कर में पड़ जाते हैं और बाबाओं की फ़ैन फॉलोइंग बहुत तगड़ी बना रखी है, ठीक है। तो आज क्रिसमस डे है, मैं कुछ वीडियो देख रहा था, आ, कई बाबाएं अपना ज्ञान दे रहे हैं क्रिसमस डे पर, ठीक है, अपने बच्चों को सेंटा क्लॉज मत बनाओ, अगर अपने सनातन धर्म को प्यार करते हो तो स्कूलों में नहीं मंदिरों में भेजो, पता नहीं क्या क्या बोल रहे हैं। ठीक है, अपनी जगह अच्छी चीज़ है, लेकिन एक बात बताओ यार, अपना धर्म सर्वोपरि, लेकिन ये थोड़ी है कि दूसरे के धर्म की बुराई करके आप आगे बढ़ सकते हो। यार अपना धर्म, मेरा मान लो मेरा भाई अच्छा है तो दूसरे का भाई अच्छा क्यों नहीं है, वो भी अच्छा है। यार शिक्षा क्या सिखाती है? एकत्र होना, ठीक है यार, जो लोग जैसा भी कर रहे हैं उन्हें करने दो, हमारी जो मेंटेलिटी है वो ही सही नहीं होगी तो, तो फिर काम खराब हो जाएगा। और हर समाज में ना बुरे लोग भी होते हैं, अच्छे लोग भी होते हैं। तो जैसे मान लो मुस्लिम समाज है, उनके चंद गंदे लोगों की वजह से हम पूरे धर्म को जज कर बैठते हैं, ठीक है। ऐसे ही हिंदू समाज है, उनमें भी कई चंद गंदे लोग होते हैं, है ना। तो हमें क्या करना है, अपनी बुद्धि और विवेक से काम लेना है, ठीक है। बाबाओं के चक्कर में और जड़ी बूटियों के चक्कर में नहीं आना, नहीं तो पता चला देश बर्बाद है भाई साहब, अगर आज का स्टूडेंट इन लोगों के चक्कर में पड़ा, ठीक है। पूजा करो, धर्म को सर्वोपरि मानो, इसमें मैं सहमत हूँ, सबसे सहमत हूँ। हाँ, मुझे एक शेर भी याद आ रहा है किसी शायर का, उन्होंने बोला भी है कि सख्ती थोड़ी लाजिम है, सख्ती थोड़ी लाजिम है, पर पत्थर होना ठीक नहीं। हिंदू मुस्लिम ठीक है साहब, पर कट्टर होना ठीक नहीं। अगर धर्म में कट्टरता लाओगे ना तो उससे टेंशन तुम्हारी ही बढ़ जाएगी, देश का उससे कुछ विकास नहीं होगा। तो 132 करोड़ भारतीय हो चुके हैं हम पूरी सफल मेहनत के साथ। तो मैं ये भी कहूँगा आप लोगों से, पूरे 132 करोड़ भारतीयों का योगदान होना चाहिए अपने भारत के विकास के लिए, है ना। और दूसरी बात, हेलमेट तो हर जगह लगाना है। देखो पॉपुलेशन भी बहुत बढ़िया बढ़ रही है आजकल, है ना, गाड़ी पे भी लगाना है जिससे एक्सीडेंट के केस भी कम ना हो, और ठंड भी बढ़ रही है <laughs> ठीक है।